हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आपका अपना channel BR,UP Vandana kitchen में। तो गाइज आज हम लेकर आए हैं आप लोग के सामने बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सी रेसिपी, जिससे खाकर आपको एकदम मज़ा आ जाएगा। बहुत ही टेस्टी बनेगा, बहुत ही हेल्दी भी है। ये बहुत कम मिलता है देखने को। तो आइए बनाते हैं, दिखाते हैं कैसे कैसे बनेगा और क्या चीज़ है। तो गाइज आज हम बनाएंगे मक्के और बाजरे की भरवा रोटी, भरवा पराठा बोल सकते हैं, जो बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी भी है। तो ये सफ़ेद वाला बाजरा है, तो उसका रोटी बनाएंगे, मक्के की रोटी, जिसके बनाने के लिए सामग्री चाहिए। कढ़ाई को रखेंगे गर्म होने के लिए। जब इसमें गर्म हो जाएगा तो डालेंगे दो से तीन बड़ा चम्मच तेल। तेल डालने के बाद इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा पचफोरन। पचफोरन को तड़कने देंगे जब तक ये तड़केगा। और गोभी का हम बना रहे हैं, गोभी मटर का फिलिंग तैयार करेंगे इसे बनाने के लिए। तो ढेर सारा गोभी को हमने धो के बहीन बारीक काट लिया है और लहसुन ले लिया, मिर्चा ढेर सारा ले लिया, तीखा अपने अकॉर्डिंग रखें। जब पचफोरन तड़क जाएगा तो उसमें हम मिर्चा डालेंगे और महीन बारीक काटना है मिर्चे को, और लहसुन डालेंगे और डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे अधजला भूनना है, पूरा नहीं भूनना है। जब ये अधजला हो जाएगा तो इसमें डालेंगे कुछ हम मसाले हल्का फुल्का। तो देख सकते हैं मैंने M D, M D H का चिकन मीट मसाला लिया है, तो ये डेढ़ चम्मच डालेंगे हम इसमें से। उसके बाद से डालेंगे हम हल्दी। मसाले को डाल के मिक्स कर लेना है, क्योंकि कढ़ाई गर्म है, पानी नहीं डाला है तो मसाले जल जाते हैं जल्दी, तो इसे मिक्स कर लेना है। और हल्दी डाल के स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, बाकी कोई मसाला नहीं डालेंगे। इसी से हमारी जो फीलिंग बनेगी बहुत ही टेस्टी बन के आएगी, बहुत ही चटपटा भी बनेगा। चाहे तो इसमें थोड़ा सा चाट मसाला आप ऐड कर सकते हैं। तो जो हमारा मसाला है भून चुका है, उसमें गोभी को ऐड कर देंगे। और मटर को हमने फ्रेश मटर लिया है, बॉयल नहीं है, ये कच्चा ही है। तो इसको छुड़ा के धो के इसके भी, इससे भी डाल लेना है। डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले, ताकि मसाले अच्छे से कोट हो जाए हमारी सब्जी में। इसे ढक के पकाएंगे, हर दो मिनट पे इसे चलाते रहेंगे ताकि जो हमारा सब्जी जो है फीलिंग वो नीचे से जले नहीं। और इसे ढक देंगे और इसे ढक ढक के पकाना है, चलाते रहेंगे बीच बीच में ताकि ये जले नहीं। दे सकते हैं ये हमारा कुक हो चुका है लमसम। जब अच्छे से थोड़ा अच्छा सा कुक हो जाएगा तो इसे उतारेंगे। अभी ये नहीं हुआ है, देख सकते हैं। तो इसे और थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं, चला लेते हैं थोड़ा सा। चाहे तो आप इसे मैश भी कर सकते हैं ताकि बनाने में आपको आसानी हो। जो मटर है थोड़ा टाइट है तो इस वजह से चाहे तो इसे मैश भी कर सकते हैं, ना चाहे तो ना करें। देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा मैश भी किया है और गोभी को छोटा काटा था, इसलिए बनाने में आसानी भी होगी। तो अब स्पैचुला से ही दबा के उसको थोड़ा सा मैश कर सकते हैं चलाते वक्त ही। तो हमारी ये फीलिंग है बनके हो गई है रेडी। गैस को कर दिया ऑफ और डालेंगे इसमें ढेर सारा धनिया। धनिया का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और धनिया हमारे सेहत के लिए फ़ायदेमंद भी होता है।
तो आप सब्ज़ी में इसका यूज़ कर सकते हैं, ऐसे नहीं आप खाना पसंद करते हो तो। तो इसमें धनिया को डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे, इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में, तब तक आटा हम तैयार कर लेते हैं। तो ले लिया है मैंने बाजरे का आटा, ये सफ़ेद वाला बाजरा है, और गर्म पानी से गूँथेंगे तो इधर पानी भी गर्म कर लिया है। पानी को इतना गर्म करना है जितना हाथ सहा जाए आपका। और एक दो आ, रोटी का हम एक ही बार तैयार करेंगे तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक टाइट सा आटा गूँथ लेना है। गूँथना क्या है, ये बहुत थोड़ा रिस्की है, दिक्कत है, सबसे नहीं बन पाता है। बट मैं जैसे बना रही हूँ उस तरह से बनाएँगे तो बहुत आसानी होगा। आटे को पूरा मिला लेना है, मिलाने के बाद जो हाथ का तरहत्थी होता है उससे हम इसको मसलना है। इतना मसलना इतना मसलना कि ये चिकना हो जाए, अब फटे ना। ये थोड़ा बनाने में दिक्कत आता है, सबसे नहीं बन पाता है, बट अब देख लीजिए कैसे कैसे बना रही हूँ, उसी तरह से बनाएं। इसे मसलने के बाद लोई बना लें, चक्को बना लें और थोड़ा थोड़ा फीलिंग डाल के इसको डाल के बीच में अंगूठे से दबाते हुए इसे फैलाना है। नीचे की तरफ अंगूठे से दबाएंगे, ऊपर से हाथ को चढ़ाएंगे आटे को, ऐसे बंद करके फिर से हल्के हाथों से दबाएंगे, ज़्यादा हार्ड नहीं दबाना है वरना ये फटने लगता है। और दोनों हाथ के तरहत्थी से ही दबा कर इसको फैलाना है, ज़्यादा नहीं दबाना है, थोड़ा सा जितना आपसे बनता है बन ले, वरना तावे पर थोड़ा सा तेल गरम कर लें, तावे को रख दे हीट होने के लिए, हल्का हीट चाहिए, ज़्यादा नहीं। और तावे पर डाल के दोनों हाथ से हल्का हल्का फैलाते जाए चारों तरफ से। जब हाथों से दबा के फैलाएंगे तो इक्वली एक साइज में ये खूब अच्छे से फैल जाता है। जितना मोटा पतला रखना है उसी तरह से आप तवे पर डाल के फैला लें और नीचे से सिक जाता है। मीडियम टू लो पे इसे पकाना है। आप लकड़ी पे पकाएंगे तो बहुत अच्छा लकड़ी के आँच पे सिकते बनता है, बट हम इसे इंडक्शन पर बना के आपको दिखा रहे हैं। तो देख सकते हैं जब ये नीचे एक साइड से जब हो जाए तो स्पैचुला जो ऐसे मुंह वाला स्पैचुला से इसे नहीं छुड़ाना है, वरना ये टूटता बहुत जल्दी है। तो इसे छुड़ा के दूसरे साइड से पलट लेना है और इसे बहुत अच्छे से सेकना है, मीडियम टू लो पे सेकना है। हाई पर करेंगे तो हमारा जो रोटी है जल जाएगा, अच्छा नहीं बनेगा। तो इसी तरह से इसे दबा दबा के चारों तरफ से घुमा घुमा के सेकना है ताकि ये किसी भी तरह से कच्चा ना रह जाए। और अपना इसी तरह से दूसरा भी आटा जो लोई रखा था उसको भी मसल मसल के चिकना कर लेना है कि हाथ में एकदम चिपकने लगे। जितना इसे मसलेंगे उतना अच्छा रोटी होगा और ये टूटेगा नहीं। तो इसी तरह से उसको मसल लेंगे, अपना रोटी भी इधर सेक कर तैयार कर लेंगे। तो देख सकते हैं हमारा रोटी रोटी जो है पराठा बाजरे का बन के रेडी हो चुका है। उसको करेंगे साइड। और दूसरा अपना जो बाजरे का रोटी था उसको भी भर के मैंने इसे फैला लिया है, दूसरे साइड से भी टर्न कर दिया है। इसी तरह से इसको सेक लेंगे। इसको बनाने के बाद हम बनाएंगे कुछ अपना मक्के का आटा, मक्के के आटे का भरवा पराठा बनाएंगे। तो इसको खूब अच्छे से घुमा घुमा के इसी पर सेक लेंगे। देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा बाजरे की रोटी बन के रेडी हो गई है। इसके आपके आपका गेहूं का रोटी भी फीका लगेगा, मक्के की रोटी भी फीकी लगेगी। इतना मीठा लगता है, इतना टेस्टी लगता है कि एक बार खाएंगे तो आप कोई भी इसके आगे कोई भी रोटी आपको खाना पसंद ही नहीं आएगा।
तो इसी तरह से मक्के के आटे को भी गूँथ लेना है, हाथों की तलहटी से मसल मसल के गूँथना है और बीच में फीलिंग डाल के हुए दबाते हुए इसे अच्छे से बुन, इसे पैक कर देंगे, बन जाता है। इसे भी थोड़ा गूँथने में टाइम लगता है, इसके हाथ है कि तलहटी से ज़्यादा मसल मसल के गूँथना पड़ता है, पूरा ज़ोर लगा के, ताकि ये आटा चिकना हो जाए। जितना चिकना गूँथेंगे या उतनी अच्छी रोटी हमारी बनेगी और ये फटेगा नहीं। और दोनों हाथ के बीच में, दोनों हाथ के तलहटी से देख सकते हैं मैं कैसे इसे दबा रही हूँ, उसी तरह से इसे दबाना है। दबाते हुए इसे फैलाना है, हल्के हाथों से दबाएंगे, एकदम जोर से नहीं दबाना है, हल्के हाथों से बराबर इक्वली चारों तरफ से घुमाते जाएंगे, दबाते जाएंगे, ताकि हमारी रोटी एक साइज से एक बराबर हो। देख सकते हैं कितना अच्छा बना है। बाजरे का तो फट भी रहा था, ये बिल्कुल भी नहीं फटा है। तो इसे भी डाल के तवे पे दोनों साइड से टर्न करके सेक लेंगे बहुत अच्छे से। बहुत इजीली सेक जाता है। जिस तरह से हमने बाजरे के रोटी को सेका था उसी तरह से उसी पैचुला से ही, धार वाले पैचुला से ही इसे पलटना है। वो पलटने में बहुत अच्छा होता है। दो, दोनों तरफ से रोटी को छुड़ा के दोनों हाथ से उसे टर्न कर देना है, दोनों साइड से खूब अच्छे से सेकना है, तवे पर घुमा घुमा के दबा दबा के। और उससे जब रोटी जब सेकेंगे तो जब हाथ दूसरे जब सिकता है तो थोड़ा टाइट हो जाता है, तो हाथों से दबा के देखेंगे, जिधर से नरम लगेगा उधर से सेकेंगे, जिधर का टाइट हो उधर समझ जाइए कि ये रोटी सिक चुका है। देख सकते हैं उधर टाइट है, किनारे किनारे नरम है अभी। तो किनारे पर हम सेकेंगे घुमा घुमा के, ताकि किसी भी तरह से रोटी हमारी कच्ची ना रहे, पराठे बहुत अच्छे बने, हेल्दी बने। और सेकने के बाद आप लास्ट में इसमें घी भी लगा सकते हैं, बटर भी लगा सकते हैं, इसका टेस्ट और दो गुना बढ़ जाएगा और ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा गाइस। और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा, बहुत ही हेल्दी भी बनेगा, मज़ा आ जाएगा आपको खा के। आप इसे दही के साथ एंजॉय कर सकते हैं, हरी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, या किसी भी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। भरा हुआ है वैसे ही बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी है। बाजरा तो बहुत कम ही मिलता है, आपको तोड़ के दिखा देते हैं कितना अच्छा इसका लुक आ रहा है। देखने में जितना इसका अच्छा लुक है, खाने में उतना ही टेस्टी है। मक्के की रोटी से मीठा bajare ka roti लगता है। एक बार अगर मिल जाए तो ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि मैं ये झूठ बोल रही हूँ या सच। तो देख सकते हैं मैं दोनों रोटियाँ तोड़ के दिखा दे रही हूँ। इसका टेक्सचर कितना अच्छा दिख रहा है, इसका लुक कितना अच्छा आ रहा है देखने में। और इस पर डालेंगे हम थोड़ा सा घी। घी डालने से इसका जो टेस्ट है वो भी बढ़ जाएगा, थोड़ा लुक अच्छा आएगा। और घी के साथ गर्मा गर्म रोटी में घी लगा के खाएंगे बाजरे मक्के के, तो बहुत ही टेस्टी लगता है। और घी हमारे सेहत के लिए फ़ायदेमंद भी होता है। तो इसे घी लगा लेते हैं, थोड़ा सा घी से सजा लेते हैं इसे। इसे देखने में इसका लुक भी अच्छा है, खाने में भी अच्छा है। तो गाइस मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इस तरह की मज़ेदार मज़ेदार रेसिपी का लुत्फ़ उठा सके। तो गाइस कैसा लगा मेरा makke और bajare ka paratha, कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, bye bye, take care, thank you.